नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लाई हूँ Har Ghar Tiranga par nibandh। आइए देखते हैं, एक छोटा सा स्लोगन है। हर घर में हम तिरंगा लहराएंगे, हर घर में हम तिरंगा लहराएंगे, आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाएंगे, आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाएंगे। अगर हमारी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। आइए देखते हैं Har Ghar Tiranga अभियान क्यों मनाया जा रहा है। हमारे लिए तिरंगा महत्वपूर्ण और गौरव का विषय है। देश में 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस के जश्न की तैयारियों हो चुकी है। अब की बार यह बेहद खास होगा क्योंकि देश इस पर, इस बार आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाने जा रही है। <clears throat> 15 अगस्त का दिन उन वीरों की गाथा तथा बलिदान का प्रतीक है जिन्होंने अपनी जान की ना परवाह करते हुए हमें आज़ादी दिलाई थी। हमारा लक्ष्य हो कि Har Ghar Tiranga अभियान के तहत पूरे भारत देश में राष्ट्रध्वज और गैर सरकारी कार्यालयों और वाणिज्यिक की औद्योगिक इकाइयों, अन्य प्रतिष्ठानों, कार्यालयों पर ध्वजारोहण हो, जहां सभी अमृत सरोवर पर झंडा फहराया जाए। आइए देखते हैं Har Ghar Tiranga अभियान का उद्देश्य। Har Ghar Tiranga अभियान इस साल स्वतंत्रता के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में शुरू किया गया है। यह अभियान नागरिकों के दिलों में देशभक्ति भी भावना पैदा करने के साथ ही राष्ट्रीय ध्वज के प्रति जागरूकता बढ़ाने का कार्य भी कर, करेगा। हर भारतवासी को अपने घर में तिरंगा फहराने के लिए अधिक से अधिक प्रोत्साहित करना करना Har Ghar Tiranga अभियान का मुख्य उद्देश्य है। आइए देखते हैं इससे क्या निष्कर्ष निकलता है। अनेक पड़ाव अनेक पड़ाव को पार करने पार कर राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा आज भारत की शान है। राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित सभी उद्देश्यों का हम सबको गंभीरता से पालन करना होगा ताकि Har Ghar Tiranga अभियान एक सफल अभियान बन सके। लास्ट में भी स्लोगन बोल देंगे, तिरंगा हमारी शान है, रखे हर रखेंगे सर हमेशा ऊंचा, तिरंगा हमारी शान है, रखेंगे सर हमेशा ऊंचा, ऊंचा जब तक जान है, ऊंचा जब तक जान है। भारत माता की जय। आप लोग भी घर पे तिरंगा फहराइएगा। Thank you, thank you for watching my video.